गेहूँ का भाव मंडियों में सामान्य देखने को मिल रही है। वहीं आवक की बात करें, आवक भी सीमित मात्रा में बनी हुई है। पर गेहूँ के भाव में क्या दोबारा से अच्छी तेजी देखने को मिल सकती है? गेहूँ के निर्यात में कौन सा देश अब आगे आ रहा है? इससे भारत के बाजारों पर क्या असर देखने को मिलेगा, जानेंगे पूरी रिपोर्ट गेहूँ के बारे में। नमस्कार, मैं हूँ शिवांगी और आप देख रहे हैं एमसूरवा एग्रो का डिजिटल पेज। रूस और यूक्रेन में जब हालात सामान्य नहीं थे, तब गेहूँ का निर्यात काफी हद तक प्रभावित हुआ था, जिस वजह से इसकी डिमांड में इजाफा देखने को मिला और सप्लाई कम हो गया। पूरे विश्व भर में गेहूँ की मांग अचानक से बढ़ने लगी, जिसके बाद भारत गेहूँ के निर्यात के विकल्प के तौर पर सबके सामने आया। गेहूँ निर्यात में रिकॉर्ड इजाफा देखने के बाद इसके भाव में अच्छी खासी बढ़त बनती हुई दिखी, लेकिन जब इसके भाव में तेजी बनने लगी तो सरकार द्वारा इसका निर्यात बंद कर दिया गया। वहीं निर्यात ठप होने से इसके कीमतों को सपोर्ट मिलना बंद हो गया। अब उसके बाद गेहूँ के भाव में धीरे-धीरे कर नरमी की तरफ बाजार जाता हुआ दिखा। ये पहली बार भारत के पास मौका आया था जिससे वो गेहूँ निर्यात के क्षेत्र में अपनी एक अलग पहचान बना सकता था। गेहूँ के भाव में तेजी को देखते हुए स्टॉकिस्ट्स ने भी गेहूँ का स्टॉक बहुत ज़्यादा किया हुआ है, जिस वजह से फिलहाल मंडियों में भाव सामान्य रूप से चलता हुआ दिख रहा है। लेकिन अगर इसके घरेलू डिमांड नहीं बढ़ी और भाव में उछाल देखने को नहीं मिला तो आने वाले वक्त में आवक ज़्यादा देखने को मिलेगी। उधर दूसरी तरफ गेहूँ के सबसे बड़े निर्यातक देश यानी रूस और यूक्रेन के बीच गेहूँ निर्यात को लेकर एक अहम डील हुई है। इस डील के तहत यूक्रेन से काला सागर के जरिए गेहूँ का निर्यात संभव हो सकेगा। रूस और यूक्रेन के अधिकारियों के बीच ये डील तुर्की के शहर इस्तांबुल में हुई। हालाँकि मीडिया में इसको भारत के लिए फायदा बताया जा रहा है, पर किसानों के लिए नुकसान होगा इसकी चर्चा कहीं नहीं हो रही है। गेहूँ के भविष्य की बात करें तो इसमें बहुत ज़्यादा तेजी होने का अनुमान अब बहुत कम है, क्योंकि अगर यहाँ भाव तेजी में बनती भी है तो सरकार आयात कर लेगी। दूसरा, गेहूँ का स्टॉक अभी बहुत ज़्यादा बचा हुआ है, जिस कारण निर्यात ना होने की वजह से भाव में तेजी बनने की संभावनाएं कम दिखाई दे रही है। यही अगर भारत से निर्यात को खोल दिया जाता है तो भाव में सुधार देखने को जरूर मिलेगा। शीर्ष गेहूँ निर्यातक देशों की बात करें तो रूस इस सूची में पहले स्थान पर आता है। दुनिया भर के कुल गेहूँ निर्यातक का लगभग 24% हिस्सा रूस द्वारा किया जाता है। यूक्रेन भी इस समय में शीर्ष पांचवें देश में शामिल है। अगर रूस और यूक्रेन के गेहूँ निर्यात को संयुक्त रूप से देखा जाए तो विश्व के कुल गेहूँ निर्यात में के 30% की आपूर्ति इन दोनों देशों के द्वारा ही होती है। भारत से गेहूँ निर्यात की बात करें तो गेहूँ निर्यात बांग्लादेश में सबसे अधिक होती है, वहीं दूसरे नंबर पर नेपाल है, तीसरे नंबर पर यूनाइटेड अरब अमीरात है, चौथे नंबर पर श्रीलंका है, जबकि पांचवें नंबर पर यमन है। इन टॉप पांच देशों के अलावा भारत अफगानिस्तान, कतर और इंडोनेशिया जैसे देशों में भी गेहूं एक्सपोर्ट करता है।